इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियांक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मनविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।
प्रश्नोत्तर रत्न मालिका का अगला श्लोक है। तेरहवें नंबर के श्लोक में आचार्य महाराज ने पुनः प्रश्नोत्तर किए हैं। को नरकः, क्या प्रश्न किया? को नरकः, कह नरका, नरक क्या है? परवस्ता, पराधीनता को आचार्य महाराज नरक कह रहे। बताओ, नरक की व्यवस्था अलग है शास्त्रों में, नरक की जानकारियां लोगों को हैं, वो नरक नीचे के हैं, लेकिन इसी धरती पर नरक क्या है? आचार्य महाराज कह रहे हैं परवस्ता, पराधीन होना नरक के समान है। इसका मतलब स्वाधीनता स्वर्ग के समान है, स्वतंत्रता स्वर्ग के समान है। वास्तव में सुखी व्यक्ति तो वही माना गया है जो स्वतंत्र हो। पक्षी को स्वतंत्रता से रहने में, स्वतंत्रता से उड़ने में बहुत आनंद आता है। भले उसको दिन भर खाने ना मिले, पानी पीने ना मिले, परेशान हो जाएगा, लेकिन अपनी स्वतंत्रता का आनंद उसे आता है। कहीं भी उड़ करके, भाग करके, दौड़ करके कुछ भी इंतजाम करेगा, खा लेगा, पी लेगा, पर स्वतंत्रता से उड़ना उसका सुख है। और ऐसे पक्षी को अगर पकड़ करके पिंजरे में रख दिया जाए, अच्छे से दूध मलाई दी जाए, काजू किशमिश भी खिलाए जाएं, पिंजरा भी सोने का बना दिया जाए, बढ़िया बढ़िया इंतजाम कर दिया जाए, इतनी सुख सुविधाओं के बावजूद भी पिंजरे में रहने वाला पक्षी सुखी नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि परवस्ता, पराधीनता आ गई। और नीतिकार कहते हैं पराधीन सपने सुख नहीं। क्या सुन रहे नहीं सुन रहे? पराधीनता सपने में भी सुख नहीं है। नीतिकारों ने लिखा है पराधीनता के हलवा पूड़ी से अच्छे स्वतंत्रता की सूखी रोटी है। क्या कहा? पराधीनता के हलवा पूड़ी से अच्छी स्वतंत्रता की सूखी रोटी है। आहा, जो भी है स्वतंत्र तो है भैया। तुम्हारे माल मलीदा से अच्छा हमारे घर का भोजन है, क्योंकि स्वतंत्र हैं हम। बहुत लोग स्वाभिमानी होते हैं, इसी विचार के होते हैं। मन मिलता है तो सब कुछ अच्छा लगता है, और मन नहीं मिलता तो दूसरे की सुख सुविधाएं भी अच्छी नहीं लगती हैं। हाँ, जंगलों में भी रहना पसंद कर लेते हैं, लेकिन स्वतंत्र रहें। और महलों में भी रहना पड़े पर एक पहरेदार यहाँ खड़ा, एक पहरेदार यहाँ खड़ा, एक पहरेदार यहाँ खड़ा। अब भैया न सांस ले पा रहे, न छींक पा रहे, न कुछ कर पा रहे, काय का सुख है बताओ, काय का सुख है? हैं? बकरे के लिए खूब खिला रहे, खूब पिला रहे, खूब खिला रहे, खूब पिला रहे, और आजू बाजू नजरों से देखने वाले बुरे लोग आ रहे। बकरा समझ जाता कि भैया माल मलीदा तो दे रहे पर नजरें ठीक नहीं है, ये तो यही देख रहे कितना मोटा हो गया, ये तो यही देख रहे हैं कि कितना हो गया। बकरी को कितना ही खिलाओ पिलाओ और सामने शेर को बांध दो, शेर कुछ नहीं कर रहा, लेकिन बकरी के सामने शेर बंधा है तो बकरी तो दुबली होती जाएगी, भले ही कुछ भी खिलाओ। क्यों? शेर सामने दिख रहा है, परतंत्रता है। तो चक्रवर्ती ने कहा कि इसका जवाब मैं तो नहीं देता हूं, ऐसा करो कि आप हमारे महल के अंदर घूम करके आ जाओ, देख आओ कि क्या क्या है। हाँ ठीक है, मैं जाता हूँ, अभी देख करके आता हूँ। नहीं लेकिन सुनो, एक शर्त है, ये कटोरा ले लो, इसमें तेल भर लो पूरा, और तेल का कटोरा लेकर के चलो। ठीक है, ये भी कर लूँगा, लेकिन ए पहरेदार यहाँ आओ, दो तलवारधारी इधर आओ।
खुली तलवार लेकर के दो आ गए, इसके साथ चलना, और चलते समय इसके कटोरे से एक भी बूंद अगर तेल नीचे गिर गया तो इसको तुरंत सजा दे देना, हमारे पास आने की जरूरत नहीं, वहीं पर काम तमाम। वहीं पर काम तमाम? हाँ जाओ, देख करके आ जाओ। अब कटोरे में तेल भर करके चला है देखने के लिए। देखते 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 और वापस आ गया। चक्रवर्ती ने पूछा, महल में क्या-क्या देख करके आ गए? बोले, राजन ये कटोरा आपके सामने रख रहा हूं, मैंने कुछ नहीं देखा। कुछ नहीं देखा? आपकी देखने की जिज्ञासा तो थी। हाँ जिज्ञासा तो थी, लेकिन शर्त बहुत कठोर थी। क्या एक बूंद भी तेल अगर गिर गया तो ये तलवारधारी आपके साथ हैं। राजन, उसके डर में मैंने महल में कुछ देखा ही नहीं, सिर्फ तेल को ही देखता रहा। बस यही समझो, सब कुछ होते हुए भी मेरे मन में जो भाव हैं उसी के अनुसार मैं कार्य करता हूं। बाहर के लोगों को मेरा वैभव दिखता है, ठीक है, है, लेकिन छायक सम्यक दृष्टि हूं, आत्म तत्व का ज्ञान है, मैं अपने लक्ष्य से ओझल नहीं होता हूं। चक्रवर्ती ने जब उत्तर दिया तो सामान्य से साधारण व्यक्ति को बोध हो गया। यहां पर क्या कहा जा रहा है? कह नरकः परवस्ता, पराधीनता नरक के समान मानी गई है। इस भारत पर पहले मुगलों ने राज किया, फिर अंग्रेजों ने राज किया, और इनके राज में जो असुविधाएं हुई उससे देशवासियों ने समझ लिया कि पराधीनता में सुख नहीं है। हमारे यहाँ की संपदा को लूटा गया, सांस्कृतिक ढांचा कमजोर किया गया, हमारे पुरातत्व को नष्ट किया गया, संस्कृति का विनाश किया गया।
यहाँ की संपदा को लूट लूट करके अपने देशों में ले जाया गया। भारत ने और भारतीयों ने ये सब देखा है। हमारे देश तक को बिगाड़ करके उसका नाम बदल दिया, इंडिया कर दिया। इंडिया हमारा भारत नहीं है, इंडिया हमारा भारत नहीं है, हमारा भारत भारत है। भारत को इंडिया बना दिया अंग्रेजों ने, यहाँ का कल्चर बदल दिया, पश्चिमी प्रभाव पड़ गया। लेकिन जब तक हम सोए रहे सो सोए रहे, बिखरे रहे सो बिखरे रहे, कुछ सोए रहे की परेशानियां रहीं, कुछ बिखरे रहे की परेशानियां रहीं, लेकिन जब जागे और एकजुट हुए तो सबको इस देश से भागना पड़ा। क्यों? देश का नागरिक जाग गया है। देश का नागरिक जाग जाता है तो विदेशी सत्ताओं को भागना पड़ता है। और जो परवशता का दुख था, जो पराधीनता की पीड़ा थी, उससे इस देश को और देशवासियों को आजादी मिली। इसलिए इंडिया शब्द नहीं बोलना, भारत बोलना। भारत में गर्व है, गौरव है, भारत का इतिहास है। इंडिया का कोई इतिहास नहीं है। इंडिया ये गढ़ा हुआ शब्द है, भारत संस्कृति से जुड़ा हुआ है। चक्रवर्ती भरत के नाम से इस देश का नाम भारत पड़ा हुआ है। वेदों में, भागवत में इसका उल्लेख है। ऐसे भारत को आज जो ताकत मिल रही है और ऐसा भारत जो आगे बढ़ रहा है, निरंतर हमारा भारत प्रतिभारत रहे, प्रतिभा से रत रहे। हमारे गुरुवर आचार्य श्री ऐसा बार बार कहते हैं, बार बार कहते हैं, भारत प्रतिभा रत रहे, प्रतिभा से संपन्न रहे। विदेशी शक्तियां अलविदा, विदेशी ताकत समाप्त, अंग्रेजों का राज समाप्त, मुगलों का राज समाप्त, और अब भारत भारतीयों के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा है।
इसीलिए जो हमारे लिए स्वतंत्रता मिली है वही हमारा सच्चा सुख है, वही हमारी संपदा है। भले ही राज्य किसी ने कैसा किया हो, पर दूसरा अगर राज्य करता है तो उसका सुख नहीं होता है। को नरकः, नरक क्या है? परवस्ता, दूसरों के अधीन रहना ही नरक है। अब बताओ, इस नरक से कौन बचना चाहता? जो स्वतंत्रता को समझ ले वो इस नरक से बच सकता है। और फिर भारत में एक नारा दिया गया, स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। हाँ, जन्म सिद्ध अधिकार है स्वतंत्रता। स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। किसने नारा दे दिया? लोकमान्य तिलक। लोकमान्य तिलक। ये देशवासी जागरूक रहे, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहे, सदाचार और नीति परायण रहे। इन्होंने स्वार्थ के लिए, अपने स्वार्थ के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि जो कुछ भी किया अपने राष्ट्र के लिए किया। ऐसे अनेक अनेक भारतीय नेता नेतृत्व करने वाले हुए, अनेक देश के लिए अपना जीवन निछावर करने वाले हुए। उन्होंने स्वतंत्रता नहीं देखी, लेकिन उन्होंने जो नींव रखी उसी पर स्वतंत्रता का भवन बना हुआ है। उन्होंने यातनाएं सही, कष्ट झेले, काले पानी की सजा पाई, अंडमान निकोबार द्वीप में उन्होंने अपना जीवन बिताया, कुछ नहीं वहां पर, ऐसी सजा उन्होंने सहन की, लेकिन उन्होंने जो कष्ट झेले, आज देश स्वतंत्र है। इसलिए उन सबको याद करना पड़ता है। उन सबको याद करो और इंडिया को भारत ही बने रहने दो। भारत में जो सम्मान है, भारत में जो मर्यादा है, भारतीय जो संस्कृति है, वो अंग्रेजी के शब्द में नहीं है। हाँ, अंग्रेजी के ज़्यादा अधीन मत हो। भाषा है, भाषा को माध्यम बनाओ, लेकिन चौबीसों घंटे उसमें रचो पचो मत। हिंदी भाषा संस्कृत भाषा, धर्म के ग्रंथों की भाषा और तुम्हारे देश की प्रादेशिक भाषाएं, जिस प्रदेश में जो भाषा चलती उसका सम्मान रखो, उस भाषा में काम करो, उस भाषा में बात करो। और अब जबकि तेजी के साथ सब तरफ हिंदी बढ़ रही है तो हिंदी का भी सम्मान करो और ऐसी हिंदी भाषा को बढ़ावा दो जिसमें धर्म और संस्कृति से भी जुड़ाव बढ़ता है। प्रश्नोत्तर रत्नमालिका आचार्य अमोघ वर्ष महाराज के द्वारा लिखी गई है। छोटे छोटे प्रश्नों के माध्यम से उत्तर दिए गए हैं और उत्तर नैतिकता को लेकर के हैं, धार्मिकता को लेकर के हैं और सांस्कृतिक दिशा बोध देने वाले हैं। प्रश्नोत्तर रत्नमालिका जब भी मैं पढ़ता हूँ, एक एक श्लोक में जीवंतता दिखाई देती है। कई बार इसे शिविरों में पढ़ाया गया, कई बार इसे पाठशालाओं में पढ़ने के लिए प्रेरणा दी गई। मुनि संघों में भी, aryika संघों में भी इस लघु कृति का सामान्य जन के लिए अध्ययन कराया जाता है। छोटे छोटे प्रश्न, नरक हम जानते हैं कि कहाँ है, नरकों की स्थिति जानते हैं क्या होती है, लेकिन आचार्य महाराज ने नीचे रहने वाले सात नरकों की बात नहीं की, ऊपर रहने वाले नरक की बात की है। अगर तुम्हें सबको सुविधाएं भी हों, सब कुछ भी मिले और पराधीन रहना पड़े तो वह सुख तुम्हारे लिए सुख नहीं है, बल्कि उस पराधीनता को तुम नरक के समान मान करके चलो, जहाँ बोलने की आज़ादी ना हो, जहाँ कुछ करने की स्वतंत्रता ना हो, विचारों की अभिव्यक्ति ना हो। ऐसा जीवन नरक के समान ही जीवन माना गया। और जहाँ आपको बोलने की आज़ादी है, जहाँ घूमने फिरने की आज़ादी है, जहाँ विचारों की अभिव्यक्ति के लिए आज़ादी है, आपको अपने रहन सहन रीति रिवाजों के लिए निभाने की आज़ादी है, तो वह स्वतंत्रता आपके लिए स्वर्ग जैसी मानी गई है। स्वतंत्रता स्वर्ग के समान मानी गई है और परवशता, पराधीनता, गुलामी नरक के समान मानी गई है। इसलिए परतंत्रता को छोड़ करके स्वतंत्रता का जीवन जीना चाहिए। स्वतंत्रता ही जीवन है, स्वतंत्रता में ही आनंद है। आज़ादी को स्वतंत्रता कहा गया, लेकिन ध्यान रखना, आपकी स्वतंत्रता कहीं स्वच्छंदता में न बदल जाए। स्वतंत्रता तो अच्छी बात है, मौलिक अधिकार है, लेकिन अगर व्यक्ति स्वतंत्रता के नाम पर स्वच्छंद होने लगता है तो अपराध वृत्ति में चला जाता है, अपराध अनैतिकता को जन्म देती है। इसलिए स्वतंत्रता का उपयोग तो करो, स्वतंत्र रहने के अधिकारों का उपयोग करो, लेकिन स्वच्छंदता में जाने से बचो ताकि मर्यादा बनी रहे और स्वतंत्रता का जीवन आप जीते रहें, इसी शुभ भावना से।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियांक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मनविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।